फिलम आधी पुरुष 16 जुन नू वड़े परदेते रलीज होई सी अते ओधो तो ही इस दी लगातार आलोचना हो रही है कईयानू रामाण दा रूप पसांद नहीं आया तक कईयानू हनू मांजी दी पाशा टपोरियां वर्गी लाग रही है इस दे नाल ही कुछ लोग रम सागर जी दी रमायन विच राम दी पुमिकानी बाउन वाले अरुन गोविल ने वी आधी पुरुष बारे अपनी राई पेश किती है उना ने कहा कि दर्शका ने बोल ले है रमायन पार्ती संस्कृती दी विरासत है अते हुन जिस तरह इस फिलम बारे गाल किती जा रही ह उना नू जानके बोद दुखोय है कि रमायन दी मूल पामना अते रूपनों बदलन दी कोई लोड नहीं सी इस तरह विश्वास नाल छेड चाड़ना करो अरुन गोविल मुताबक रमायन साड़ेली आस्था आते प्रोसेदा विशय है अते इस नाल किसे वितरा दी छेड चाड़नों सवीकार नहीं किता जा सकता रमायन बारे अधुनिकता जा मिति हास दी गल करनी गलता है फिलम दे स्पैशल इफेक्ट सते पेशकारी दी गल वक्री है पर पात्रानों साइट आंगनाल पेश करना जरूरी है हला कि इस बारे चल रिंगा गलना चिंता दा विशा अरुन ने अग्गे की केहा राम सिता हनु मानु अधुनिकता आते मिति हास दे टांचे विच वणना गलता है अरुन ने केहा कि आधी पुरुष विच रमायन दी कहानी पेश करन तो पहला निर्मातामानू ए सोचना पेया कि ओ लोका दी आस्था दे विशेनाल जुडी र रेने मैं रमायन विच अजेही पाशा दा समर्था नहीं कर दा हां थोनों दास दी के फिलम दे डालोग जावी दर्शका वलो जबर्दस्त विरोध किता जारे है इस बारे गल कर दिया अरुन ने किहा कि अजेही पाशा चंगी नहीं लाग दी अते मैं हमेशा संजमी पाश दी वरतो रहां अजेश सीते विच मैन रमायन विच इस तरहां दी पाशादा समर्था नहीं कर दा हां फिर एजील सामने आउन्धी है कि रमायन दी मूल पामना तो दूर जान दी कोई लोड नहीं सी पहला टीजर सामने आउंते अरुन ने सला दिती सी कि आधी पुरुष्ट अरुन ने रमायन नू होलिवुड तो परे रित कार्टुन फिलम दे तोरते दिखाऊंदी गाल किती जो कि बेलकुल भी सही नहीं ह ओना किहा कि निर्मातामाने रचनात्मक अजादी लई है पर जेकरो फिलम वीच अपना नमा इनपूट पावना चाउंदेने ता एस आई नहीं है अरुन गौविल ने इस दोरान एक दस्या कि जदोवादी पुरुष्दा पहला टीजर सामने आया सी ता ओनाने निर्माता किरती सैनन दे बारेच ओनाने के है कि इस चे कला कारांदा कोई कसूर नहीं है निर्मातामा ओनानों दित्ते गए किर्दार दा फैंस ला कर देने अरुन ने बॉलिवुड वीच रमाइन दे फिलमा बनाउंदा सुजा दिन द्या केहा सी कि रमाइन दी मूल पामनानों परक चार दिन पहले जब फिल्म आदिपुरुष का टीजर रिलीज हुआ तब से लेके अभी सक चारो तरफ एक हंगामा है एक शोर है फिल्म इंडस्ट्री में चैनल्स में जर्नलिज्म में एबिटाइजर्स में संद समाज में चारो तरफ एक शोर है चारो तरफ डिबेट हो रही है चारो तरफ बली बुरी बातें कही जा रही है मेरे पास भी सेक्डों फोन आये होगे सब भी चैनल्स से फोन आये जितने सभी जर्नलिस्ट है बड़े बड़े जर्नलिस्ट और सभी सभी के फोन आये they wanted my reaction on that on the teaser कि आपको कैसा लगा आपका क्या reaction है आप क्या सोचते हैं इस बारे में मैं आपको सच बताओ मैंने एक भी शब्द किसी से नहीं कहा मैंने बात ही नहीं कि उस विशाय में मैंने कहा नहीं मुझे कुछ नहीं कहना है लेकिन मुझे लगा कि मुझे आपसे कुछ बात तो करनी चाहिए आपसे करनी चाहिए मेरे मन में बहुत सारी बाते बहुत सारे समय से आती रही है और इस हंगामे को लेकर इस इशू को लेकर मुझे लगा कि शायद ये सही समय है जब मैं अपनी बाते आपके साथ शेयर कर सकूँ दोस्तों ध्यान से सुनियेगा रामाइन, महाभारत, श्रीमत भागवत जैसे जितने भी ग्रंथ हैं, शास्त्र हैं ये हमारी संस्कृतिक और धानमिक धरोहर हैं, ये हमारी संस्कृति है, ये हमारी जण है सारी मानव सब्भेता के लिए ये नीव के समान हैं, और ना तो नीव को हिलाया जा सकता है और नहीं जण को बदला जा सकता है नीव या जड़ से किसी भी तरह का खिलवाग ये किसी भी तरह की छेरचा बिलकुल भी ठीक नहीं है हमें इन शास्त्रों से संसकार मिलते हैं जीवन का अधार मिलता है ये धरोहर ही हमें जीने की कला सिखाती है हमारी संस्कृती विश्व की सबसे प्राचीन संस्कृती है हमारी हर पिर्धी इसे युगो युगो से आत्मसात करती आ रही है जिसका सबसे बड़ा एक्जैम्पल है ठाई साल पहले जब करोना आया था तो करोना ने लोगों की धार्मिक भावनाओं को तब से लेकर आज तक और भी प्रबल कर दिया है हमारी धार्मिक परमपराओं और मान्यताओं को और अधिक पुस्ट किया है इस महामारी ने टीवी पर जब धारवाहिक रामाइट पसारित हुई थी करोना के दोरान तो रामाइट ने एक विश्व रिकॉर्ड बनाया आप सब जानते हैं हम सब जानते हैं ये एक बहुत बड़ा संकेत है हमारी मान्यताओं और परमपराओं की प्रमानिक ताका इस बार यानि 2020 में रामाइट आज की युवा पीड़ी ने भी देखी और 35 साल पहले बनी रामाइट को पूरी श्रद्धा और आस्था से देखा, समझा और आत्मसात किया आज जो बेहसाब लोग मुझे मिलते हैं उनमें सबसे ज़्यादा संख्या टीनेजर्स की होती है दोस्तों 500 साल के संखर्ष, अथक प्रयत्म और जद्धो जहद के बाद रजाने कितना रक्त बहाने के बाद हमें राम मंदिर के पक्ष में निरने मिला और वहाँ एक भव्य मंदिर कर निर्माण हो रहा है जो 2024 तक पूरा भी हो जाएगा एप्रिशेट करने वाली बात ये है कि मंदिर को भव्यता देने के साथ साथ उसके आत्मा और मौलिकता को जियों का अत्यों रखकर ये मंदिर बन रहा है हमें अपनी सभी सांस्कृतिक और धार में धरोहरों और माननेताओं को जैसी वो है वैसी ही बनाए रखना चाहिए उनमें किसी भी तरह के बदलाव की ना तो जरूरत है ना करना चाहिए और नहीं किसी को किसी और को करने देना चाहिए फला कोई अपनी जनीव हिलाता है क्या कोई अपनी जड़े बदलता है क्या हमारी इंधार में सांस्कृतिक माननेताओं और परंपराओं को किसी भी तरह का कोई नयापन देने की आवश्रक्ता नहीं है तेकि मेरा प्रयास और कर्म तो यही है कि मैं इस जनेरेशन को और अगली पीड़ी को भी वही सिखाऊं, वही बताऊं, वही दिखाऊं जो वास्तावे सत्त्य है, शाश्वत है और सनातन है एक बात और सोचने वाली है किसी और धर्म की परंपरा या माननेता में जब किसी भी प्रकार का बदलाव या नयापन नहीं किया जाता तो हमारी सनातन धर्म की माननेताओं परंपराओं के साथ छेड़ छाड़ आखिर क्यों आजकर ये चलन सा बनता जा रहा है कि सनातन धर्म का मजाग बनाओ देवी देवताओं के अबजेक्शनेबल पोस्टर बनाओ अबद्र भाषा में बोलता हुआ दिखाओ आकर किस ने अधिकार दे दिया कि कोई हमारी धार मेकास्ता से छेड़ छाड़ करे या हमारी भावनाओं को ठेस पहुँचाए कुछ फिल्मेकर्स कुछ राइटर्स, कुछ पेंटर्स, कुछ एक्टर्स कुछ अड़िटाइजर्स को इस बात का विशेज ध्यान रखना चाहिए कि वो क्रियेटिव लिबर्टी के नाम पर धर्म का मजाग न बनाए और नहीं किसी की माननेता या परंपरा को तोड मरोड कर प्रस्तुत करें दोस्तों ये ये किसी राजनितिक पार्टी या धर्म के लिए नहीं बलकि पूरे देश के लिए एक स्वाभिवान बढ़ाने वाली बात है कि आज हमारे प्रधान मंत्री शी नरेंद्र बोदी जी के नेत्रत और कुशल मावड दर्शन में देश के कोने कोने में संस्कृतिक धार्मेक और एतिहासिक धरोहरों को पुना पहचान मिल रही है स्थान स्थान पर कॉर्रो बनाए जा रही है जिन से हमारे धरोहरों की रक्षा भी हो रही है उनका पुनर निर्मान भी हो रहा है साथ ही उनकी मौनिक्ता भी यथावत रखी जा रही है मोदी जी ये देश सदैव आपका रणी रहेगा मेरा अनुरोध है आप सबसे कि आप सब पूरी सक्रियता और जागरूपता के साथ अपनी अमूल्य सांस्कृतिक धार्मिक मान्यताओं और धरोहरों को सहेच कर संभाले रखने का संकल्प करें और दूसरों को भी इसके लिए प्रेरित करें धन्यवाद नवस्कार